Hello दोस्तों, दोस्तों क्या आप लोग एक best phone ढूंढ रहे हो अंदर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़, बट कहीं ना कहीं आप लोग दोस्तों बहुत ज़्यादा कंफ्यूज भी हो। कंफ्यूज इसलिए हो कि दोस्तों अभी अंदर फिफ्टीन थाउजेंड के रेंज में अगर आप मार्केट में चेक करो तो बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाती है। तो उसी के बीच में कहीं ना कहीं हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, आखिर हमारे नीड के अकॉर्डिंग इन सभी फ़ोन्स में कौन सा best phone है अंदर fifteen thousand rupees. So basically आज की इस वीडियो में मैं बस दो फ़ोन लेकर आया हूँ, जो कि दोस्तों इसी दोनों फ़ोन में से आपके नीड के अकॉर्डिंग एक फ़ोन आपके लिए बेस्ट होने वाली है। सो वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। सो वीडियो पे आप एंड तक बने रहना एंड वीडियो को मिस मत करना। सो, चले करते हैं वीडियो को फटाक से start without wasting a second. And दोस्तों यहाँ पे जो हमारे पास दो फ़ोन है, पहला है दोस्तों हमें मोटोरोला की तरफ से मोटो जी फोर्टी फ्यूजन देखने को मिल जाती है एंड दूसरा दोस्तों हमें रेडमी की तरफ से Redmi Note ten S देखने को मिल जाती है। वहीं पे दोस्तों अगर मोटो जी फोर्टी फ्यूजन का प्राइस चेक करो तो इसमें आपको दोस्तों base variant six G B sixty four G B का यहाँ पे प्राइस आपको अप्रॉक्स से फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड देखने को मिल जाती है। वहीं पे दोस्तों Redmi Note ten S की प्राइस की बात करूँ तो यहाँ पे आपको दोस्तों अप्रॉक्स से ये फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की देखने को मिल जाती है। Because दोस्तों इसमें इसका बेस वेरिएंट आपको six G B sixty four G B देखने को मिल जाती है, तो उस कारण इसका प्राइस वन थाउजेंड एबव है। बट दोस्तों बहुत सारे ऑफर्स वगैरह देखने को मिल जाती है, तो उसको लगा के आप दोस्तों इसे अंदर फिफ्टीन थाउजेंड बाई कर सकते हो। सो, अब आपके मन में ये सवाल आता होगा कि आखिर इन दोनों डिवाइस में से हमारे लिए कौन सा बेस्ट होने वाली है। तो वो जानने के लिए दोस्तों थोड़ा इन दोनों फ़ोन्स के स्पेक्स को डिटेल में जानने पड़ेगी। तो पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे इस दोनों फ़ोन के डिस्प्ले की। तो यहाँ पे दोस्तों आपको मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में एक सिक्स पॉइंट एट इंचेज की एक आपको I P S display देखने को मिल जाती है, जिसमें कि दोस्तों आपको एक one twenty hertz refresh rate भी देखने को मिल जाती है। वहीं पे दोस्तों आपको Redmi Note ten S में यहाँ पे दोस्तों आपको एक सिक्स पॉइंट फोर इंचेज की एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें कि दोस्तों आपको सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाती है। तो अब बात करें डिस्प्ले के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप एक गेमर्स हो तो then आप ऑफकोर्स यहाँ पे मोटो जी फोर्टी फ्यूजन की तरफ जा सकते हो, because दोस्तों यहाँ पे आपको एक हाई रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाती है। वहीं Redmi Note ten S की बात करूँ तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप मूवीज़ देखना पसंद करते हो, अगर आप नेटफ्लिक्स वगैरह एंजॉय करते हो, then आप यहाँ पे दोस्तों Redmi Note ten S की तरफ जा सकते हो। तो मोटो जी फोर्टी फ्यूजन कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे Redmi Note ten S से एस ओ सी के मामले में आगे है, because दोस्तों यहाँ पे दोस्तों आपको Redmi Note ten S में एक माली जी नाइन्टी फाइव का एस ओ सी देखने को मिल जाती है। वहीं पे दोस्तों मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में आपको एक स्नैपड्रैगन का seven thirty two G S O C देखने को मिल जाती है। स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी टू जी जो है वो दोस्तों गेमिंग के लिए कुछ अच्छी तरह से ऑप्टिमाइज है, लाइक पबजी एंड उसी तरह के कुछ और हाई ग्राफिक्स गेमिंग के लिए। वहीं पे माली जी नाइन्टी फाइव उस तरह से ऑप्टिमाइज नहीं है गेमिंग के लिए, high graphics gaming like PUBG जैसे गेमर्स के लिए। सो, अगर आप दोस्तों यहाँ पे गेमिंग के लिए जाना चाहते हो तो आप ऑफकोर्स दोस्तों यहाँ पे आपको एक अच्छी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, यहाँ पे दोस्तों आपको एक अच्छी एस ओ सी देखने को मिल जाती है। तो गेमर्स आराम से यहाँ पे आप मोटो जी फोर्टी फ्यूजन की तरफ जा सकते हो। एंड अगर दोस्तों यहाँ पे आप अगर मल्टीमीडियाज वगैरह देखते हो या मूवी वगैरह वॉच करते हो तो आप विदाउट कुछ सोचे Redmi Note ten S के तरफ जा सकते हो, because दोस्तों यहाँ पे आपको एक सुपर एमोलेड की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। सो आपको यहाँ पे सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ एक अच्छी एक्सपीरियंस मिलेगी यहाँ पे दोस्तों आपको मूवीज़ वगैरह देखने में। दोनों फ़ोन के कैमरे वगैरह को देख लो तो यहाँ पे दोस्तों आपको Redmi Note ten S में यहाँ पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलती है, जहाँ की दोस्तों आपको sixty eight plus eight plus two plus two setup के साथ यहाँ पे आपको एक क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है। एंड फ्रंट में आपको एक थर्टीन मेगापिक्सल का भी कैमरा देखने को मिल जाती है। वहीं पे मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में आपको दोस्तों एक ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है, जहाँ की दोस्तों यहाँ पे आपको forty eight plus eight plus two camera setup देखने को मिल जाती है। एंड फ्रंट में दोस्तों यहाँ पे आपको मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में यहाँ पे आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल देखने को मिल जाती है। तो ऑल ओवर बात करो तो यहाँ पे दोस्तों कहीं ना कहीं यहाँ पे दोस्तों आपको Redmi Note ten S आगे देखने को मिल जाती है कैमरे के मामले में। सो, अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह करते हो, अच्छी फोटो क्लिक करना चाहते हो तो यहाँ पे आप ऑफकोर्स दोस्तों यहाँ पे Redmi Note ten S की तरफ जा सकते हो। यहाँ पे अगर बात कर लूँ दोनों की बैटरी और चार्जिंग डिपार्टमेंट की, तो यहाँ पे दोस्तों Moto G forty Fusion में आपको एक सिक्स थाउजेंड एम एच की यहाँ पे आपको ह्यूज बैटरी देखने को मिल जाती है। एंड दोस्तों एक ट्वेंटी वाट का fast charger in the box देखने को मिल जाती है। वहीं पे दोस्तों यहाँ पे Redmi Note ten S की बात करो तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको थर्टी थ्री वाट का एक fast charger in the box देखने को मिल जाती है। सो, बैटरी की बात करूँ तो यहाँ पे दोस्तों ह्यूज बैटरी आपको मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में देखने को मिल जाती है, बट कहीं ना कहीं दोस्तों आपको एक स्लो चार्जर देखने को मिल जाती है Redmi Note ten S के मुकाबले से। सो ऑल ओवर बात करो तो यहाँ पे दोनों का कंडीशन बराबर ही देखने को मिल रही है। एंड आगे दोस्तों आपको तो ये पता होगा कि दोनों का बेस वेरिएंट यहाँ पे कुछ डिफरेंट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में आपको four G B sixty four G B के साथ बेस वेरिएंट देखने को मिल जाती है। And Redmi Note ten S में यहाँ पे आपको six G B sixty four G B के साथ बेस वेरिएंट देखने को मिल जाती है। एंड दोनों में दोस्तों L P D D R four X RAM support देखने को मिल जाती है। एंड एक और जो पॉइंट है दोस्तों कहीं ना कहीं इस दोनों फ़ोन को एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा अलग बनाती है, वो है दोस्तों इस दोनों फ़ोन की डिज़ाइन की। हालांकि यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी वगैरह आपको यहाँ पे सेम देखने को मिलती है। बैक साइड में दोनों के फ़ोन में यहाँ पे आपको यहाँ प्लास्टिक बैग की देखने को मिलती है। एंड सामने के साइड में आपको यहाँ पे दोस्तों Redmi Note ten S में यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन देखने को मिलती है। And Moto G forty Fusion में कोई तरह का प्रोटेक्शन नहीं देखने को मिलती है। पर दोस्तों डिज़ाइन के मामले में दोस्तों कहीं ना कहीं दोस्तों मोटो जी फोर्टी फ्यूजन से आपको अच्छा देखने को लगेगा यहाँ पे Redmi Note ten S। So एक डिसीजन आप इसके अकॉर्डिंग भी ले सकते हो कि अगर आपको लुक वाइज फ़ोन लेना है तो आप Redmi Note ten S की तरफ जाओ, because दोस्तों यहाँ पे कोई खास लुक आपको Moto G forty Fusion की तरफ देखने को नहीं मिलती है। तो अब एक फाइनल कंक्लूजन की बात कर लो कि दोस्तों इन दोनों फ़ोन में कौन सा फ़ोन किन के लिए बेस्ट होने वाली है। सो, अगर गेमिंग के लिए आप जाना चाहते हो तो आप मोटो जी फोर्टी फ्यूजन की तरफ जाओ, एंड अगर आप वीडियोस वगैरह देखना पसंद करते हो तो then आप Redmi Note ten S की तरफ जाओ। एक पॉइंट और जो दोस्तों डिज़ाइन जो मैंने अभी आपको बताया, अगर आप लुक वाइज जाना चाहते हो then आप यहाँ पे Redmi Note ten S की तरफ जाओ, because दोस्तों यहाँ पे आपको मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में कोई खास डिज़ाइन कोई खास लुक देखने को नहीं मिलती है।
एंड कैमरे के मामले में यहाँ पे आपके Redmi Note ten S कहीं ना कहीं आगे देखने को मिल जाती है Moto G forty Fusion से। सो, दोस्तों यही दोनों फ़ोन था एंड आपको कंक्लूजन वगैरह देखने को मिल ही गया कि एंड आप आराम से आप डिसीजन ले सकते हो कि आपके लिए इस दोनों फ़ोन में से बेस्ट कौन सा है। सो, दोस्तों I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, because दोस्तों आप लोग के एक लाइक एंड एक सब्सक्राइब से हम लोग को बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। सो, दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इसी तरह वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।